सीधा रायगंज Deepa Dasmunsi के साथ आशिका सिंह आशिका मौजूद हैं। आशिका।
जी बिल्कुल, कांग्रेस की दिग्गज नेता Deepa Dasmunsi हैं, इनसे बात करते हैं। रायगंज में कैसा चुनाव चल रहा है दीपा दी, क्या आप सुरक्षा के जो इंतजाम है उससे संतुष्ट हैं?
मैं बिल्कुल संतुष्ट नहीं हूँ, क्योंकि जहाँ जहाँ हम लोगों ने सुपर सेंसिटिव एरिया बता दिए थे वहाँ वहाँ सेंट्रल फोर्स है ही नहीं। क्योंकि मैंने ये कहा था कि हंड्रेड परसेंट होना चाहिए यहाँ पे सुरक्षा, जबकि हंड्रेड परसेंट अगर नहीं भी हो तो कम से कम पेट्रोलिंग रहना चाहिए। तो यहाँ पे सेवेंटी एट परसेंट बूथों में बूथ में हम लोग देखे हैं कि सेंट्रल फोर्स रखे गए हैं, लेकिन सेंट्रल फोर्स के जहाँ पे नहीं है वहाँ वहाँ ना हमारे पोलिंग एजेंट को अंदर घुसने देने जा रहा है, ना तो वहाँ पे पोलिंग हो रहा है, वहाँ छप्पा भी हो रहा है, शुरू हो गया है, सुन सुनने में आया है। तो इसलिए मैं बिल्कुल संतुष्ट नहीं हूँ। जब भी हम लोग खबर कर रहे हैं तो ना लोकल पुलिस स्टेशन से कोई आवाज़ सुन रहे हैं, और पुलिस ऑब्जर्वर, जनरल ऑब्जर्वर सुन तो रहा है लेकिन कुछ हो नहीं रहा है।
कहाँ कहाँ से ऐसी घटनाएं सामने आई हैं?
ज़्यादा से ज़्यादा ये इस्लामपुर के आगडिमटी खुंती अंचल और महुआ अंचल ग्वालपोखर से आ रहे हैं।
और रिगिंग आप कह रही हैं कि चल रही है, तो फिर आप यहाँ पर किसके ऊपर आरोप लगा रही हैं? ये टीएमसी की तरफ से है, बीजेपी की तरफ से है, सीपीएम के जो सांसद हैं उनकी तरफ से?
नहीं नहीं, ये तो ऑब्वियसली टीएमसी की तरफ से है, क्योंकि पुलिस के पुलिस को साथ लेके, पुलिस के सामने ही ये हो रहा है, पुलिस को साथ लेके टीएमसी के पूरे गुंडाराज चल रहा है और वो लोग बूथ के अंदर घुस के हमारे पोलिंग एजेंट को, सब अपोजिशन के सारे पोलिंग एजेंट को बाहर निकाल दिए और अंदर घुस के प्रिसाइडिंग ऑफिसर को सामने वो लोग ये काम कर रहे हैं। और ये इसका फ़ोटो भी उठाने गए थे हमारे एबीपी आनंद को एक एक रिपोर्टर पार्थो, उनको बुरी तरह से मारा गया।
जी आ, आप ये बताइए हमें कि और कहाँ कहाँ से अभी अभी आपके पास जो फ़ोन आया था, ये कहाँ से फ़ोन आया था, कहाँ पर आपके एजेंट्स को निकाल दिया गया?
ये आगडिमटी खुंती अंचल से आया था। वहाँ पे सात आठ बूथों में हमारे पोलिंग एजेंट को अभी अभी सुबह से वो लोग बैठे थे, अभी अभी निकाला गया।
टीएमसी के जो यहाँ पर प्रत्याशी हैं उन्होंने बांग्लादेशी एक्टर्स का इस्तेमाल किया प्रचार के लिए, उस पर आप क्या कहेंगी?
देखिए, कोई बांग्लादेशी सिटीज़न इंडिया इंडिया में आके कोई चुनावी प्रचार नहीं कर सकते, ये कानूनी कार्रवाई होना चाहिए इसके ऊपर। और हम लोगों ने भी, मैं भी इनके खिलाफ इलेक्शन कमीशन को खत लिखे हैं कि ये ये पहली बात तो ये है कि टीएमसी कोई बा, कोई बांग्लादेश से जब भी आए हैं वो उनका वीज़ा।